नमस्कार दोस्तों, मैं फिर हाजिर हुई हूँ आपके लिए एक नया वीडियो लेकर, जिसमें दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं previous year questions of Indian polity for UPSC CSE prelims. जी हाँ दोस्तों, हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे थे। हमने पिछले वीडियोस में 1999 और 2000 तक के क्वेश्चन डिस्कस कर लिए थे। आज हम जो डिस्कस करेंगे वो भी 2000 के ही जो क्वेश्चंस है वो डिस्कस करेंगे जो इस वीडियो में बच गए थे, प्रीवियस वीडियो में बच गए थे। ठीक है, तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको ये भी बता देना चाहती हूँ, ये वीडियो आपके जो एग्जाम्स होते हैं, जैसे कि आपका EPFO का एग्जाम होने वाला है, CAPF का एग्जाम होने वाला है, जितने भी यूपीएससी कंडक्ट कराती है एग्जाम, उनके लिए ये बेनिफिशियल होगा वीडियो। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। पहला क्वेश्चन है, 73वां संशोधन अधिनियम 1992 निर्दिष्ट करता है। ए, ग्रामीण क्षेत्रों में बेरोजगार एवं अल्प रोजगार वाले पुरुषों एवं महिलाओं के लिए अर्जनशील रोजगार का सृजन। बी, मंद कृषि मौसम की अवधि में सहायतार्थ कार्य हेतु इच्छुक समर्थन वयस्कों के लिए रोजगार का सृजन। सी, देश में मजबूत एवं जीवंत पंचायती राज संस्थाओं की बुनियाद रखना। या डी, जीवन के अधिकार, व्यक्ति की स्वतंत्रता एवं सुरक्षा विधि के समक्ष समता एवं बिना भेदभाव की सुरक्षा की गारंटी। आपको पांच सेकंड मिलेंगे इस सवाल का जवाब देने के लिए। आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो है सी। क्या कि जो सेवेंटी थ्रीवा संशोधन अधिनियम 1992 निर्दिष्ट यह करता है कि देश में मजबूत एवं जीवंत पंचायती राज संस्थाओं की बुनियाद रखना। चलिए अब इसका एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा और डिस्कस कर लेते हैं। देखिए तो जो सेवेंटी थ्रीवा संशोधन है, कौन सा सेवेंटी थ्रीवा संशोधन अधिनियम है 1992 का, वो संविधान के भाग 9, कौन सा भाग? भाग 9 और अनुच्छेद 243 में 243 का और 11वीं अनुसूची को जोड़कर संपूर्ण भारत में पंचायती राज की स्थापना का प्रावधान किया गया था। हमेशा ये क्वेश्चन आप देखिएगा, आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस अगर देखे हैं तो इस संशोधन अधिनियम से काफी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसलिए polity में क्या होता है, हमेशा आप याद रखिएगा, अनुच्छेद, भाग, अनुसूची, ये हमेशा आपको याद होनी ही चाहिए। तो क्या जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम 1992 है वो संविधान के भाग 9 अनुच्छेद 243 में 243 का और ग्यारहवीं अनुसूची, कौन सी अनुसूची? ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़कर संपूर्ण भारत में पंचायती राज की स्थापना का प्रावधान किया गया है। अब जो ग्यारहवीं अनुसूची है उसमें 29 क्या है, मंदे हैं। इस अधिनियम का जो मुख्य उद्देश्य है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। मुख्य जो उद्देश्य है वो है प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण। क्या? प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण। प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण इसका मुख्य उद्देश्य है। इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसको? डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन। ठीक है, तो इसके तहत पंचायती राज संस्थाओं को अधिक प्रशासनिक व वित्तीय स्वायत्तता प्रदान करना है। इसके तहत ही महिलाओं को, किसको? महिलाओं को जो एक तिहाई सीटों का आरक्षण, पंचायती राज संस्थाओं को जनता के प्रति उत्तरदायी बनाना और प्रशासनिक सुधार जो द्वारा कल्याण कार्यक्रम होते हैं उनको आम जनता तक पहुंचाना। ठीक है, आम जनता तक ताकि ये पहुंच सके। तो इसका आंसर क्या था? इसका आंसर था सी, कि ये निर्दिष्ट करता है देश में मजबूत एवं जीवंत पंचायती राज संस्थाओं की बुनियाद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन है, अध्यक्ष सदन के किसी भी सदस्य को बोलने से रोक सकता है और अन्य किसी सदस्य को बोलने दे सकता है, यह घटना कहलाती है। ए मर्यादा या इंग्लिश में बोलते हैं डेकोरम, बी पक्ष त्याग या फिर बोलते हैं इंग्लिश में क्रॉसिंग द फ्लोर, सी अंतर प्रश्न, डी बैठ जाना। आपको सोचने के लिए पांच सेकंड का समय दिया जाता है। आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों इसका जो जवाब है वो है कि अध्यक्ष सदन के किसी भी सदस्य को बोलने से रोक सकता है और अन्य किसी सदस्य किसी सदस्य को बोलने दे सकता है। ये जो घटना कहलाती है, ये घटना कहलाती है बैठ जाना। क्या कहलाती है? बैठ जाना। यानी जो इसका आंसर होगा वो होगा डी। अब मैं बताती हूँ, इसका थोड़ी सी व्याख्या बताती हूँ कि जो सदन के अध्यक्ष हैं, सदन को सुचारू रूप से चलाने के लिए सदन के किसी भी, ध्यान रखिएगा, सदन के किसी भी सदस्य को बोलने से रोक सकता है या किसी भी अन्य सदस्य को बोलने की अनुमति दे सकता है। अब संसदीय परंपरा में, किसमें? संसदीय परंपरा में इसे या इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? बैठ जाना कहते हैं, या अंग्रेजी में बोलूं तो yielding of, sorry, yielding the floor. ठीक है, क्या बोलते हैं? बैठ जाना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन है, निम्नलिखित अधिकारियों पर विचार कीजिए। यहाँ पर मैं पहले ही आपको बता देती हूँ, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसमें इसकी व्याख्या जो है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। चलिए तो ध्यान से आंसर दीजिएगा। ऑप्शन नंबर ए मंत्रिमंडल सचिव, बी मुख्य निर्वाचन आयुक्त। यहाँ पे देखिए निम्नलिखित अधिकारी दिए गए हैं, इनमें विचार करना है। पहला है मंत्रिमंडल सचिव, दूसरा है मुख्य निर्वाचन आयुक्त, तीसरा है संघीय मंत्रिमंडल सदस्य, चौथा है भारत के मुख्य न्यायाधीश। आपको बताना है कि इन क्रम में से सही जो अनुक्रम है वो क्या है। आपके पास ऑप्शन है ए तीन चार दो एक, बी चार तीन एक दो, सी चार तीन दो एक या डी तीन चार एक दो। क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से आप इसकी, इसका जो क्रम है, अग्रता क्रम, वो बताइएगा। आपका समय शुरू होता है अब। तो देखिए जो इसका आंसर है वो है सी। क्या है इसका आंसर? सी, भारत के मुख्य न्यायाधीश, देन संघीय मंत्रिमंडल सदस्य, फिर टू मुख्य निर्वाचन आयुक्त, फिर एक मंत्रिमंडल सचिव। चलिए इसके बारे में देखते हैं कि जो भारत के सार्वजनिक पदाधिकारी हैं, कौन? जो भारत के सार्वजनिक पद, पदाधिकारी हैं उनकी वरीयता अनुसार, किसके अनुसार? उनकी वरीयता अनुक्रम अनुसार भारत सरकार द्वारा प्रकाशित 26 जुलाई नाइनटीन सेवन, 26 जुलाई 1979 के अनुसार इस प्रकार है। किस प्रकार है? सबसे पहले क्या आता है हम सभी को पता है, राष्ट्रपति। फिर दूसरे जो आते हैं वो आते हैं उपराष्ट्रपति। तीसरे आते हैं आपके प्रधानमंत्री। चौथे जो आते हैं वो आते हैं राज्यों के राज्यपाल। कौन आते हैं? एक सेकेंड रुकिएगा। कौन आते हैं? चौथे जो आते हैं वो आते हैं राज्यों के राज्यपाल। राज्यों के राज्यपाल अपने अपने राज्यों में, ठीक है। फिर पांचवे जो आते हैं वो आते हैं भूतपूर्व राष्ट्रपति, भूतपूर्व राष्ट्रपति या फिर कह सकते हैं उप प्रधानमंत्री।
ठीक है, मैं सारे क्रम आपको बता देती हूँ। फिर छठा जो आता है वो आते हैं भारत के मुख्य न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश और या फिर लोकसभा के अध्यक्ष। फिर आते हैं सेवेंथ, सेवेंथ जो आपके आते हैं वो आते हैं केंद्रीय मंत्रिमंडल के मंत्री या फिर राज्यों के मुख्यमंत्री अपने अपने राज्यों में, या उपाध्यक्ष योजना आयोग के, राज्यसभा और लोकसभा के विपक्ष के नेता, या जो भारत रत्न से सम्मानित व्यक्ति है वो सातवें नंबर। नेक्स्ट आते हैं आपके आठवें पे, जो भारत स्थित विदेशों के असाधारण तथा पूर्ण अधिकारी राजदूत हैं या फिर राष्ट्रमंडल देशों के उच्चायुक्त हैं, राज्यों के मुख्यमंत्री अपने अपने राज्यों से बाहर या फिर राज्यों के राज्यपाल अपने अपने राज्य से बाहर। ठीक है, नौवें नंबर पे जो आते हैं वो आते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश। दसवां, दसवां राज्यसभा के उपसभापति, राज्यों के उप मुख्यमंत्री, लोकसभा के जो उपाध्यक्ष होते हैं वो। ठीक है, यहाँ पे दसवें पे वो, वो आते हैं। ग्यारहवें पे जो आएंगे वो आएंगे भारत के महान्यायवादी, भारत के महान्यायवादी। और जो बारहवें नंबर पे हैं वो आएंगे जनरल के अलावा उनके समान रैंक वाले कौन, सेना अध्यक्ष। ठीक है, बारहवें पे वो आएंगे। तो इंपॉर्टेंट मैंने आपको बता दिए कि क्या है, किस तरीके से वरीयता है। ठीक है, तो ये आप हमेशा याद रखिएगा, ये जो क्वेश्चन है, इसलिए मैंने कहा था वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, इसका एक्सप्लेनेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें आपके कई क्वेश्चन कवर हो जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कथन धन विधेयक के बारे में सही है? यहाँ पर ध्यान दीजिए, धन विधेयक को लेके हमेशा सवाल देखने को मिलता है, ठीक है, चाहे प्रीलिम्स हो चाहे मेंस हो। ठीक है, यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पे क्वेश्चन में पूछ रहा है कि सही नहीं है, तो ये ध्यान दीजिएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए, धन विधेयक संसद के दोनों सदनों में से किसी भी सदन में प्रस्तावित किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर बी, लोकसभा अध्यक्ष ये निर्णय करने के लिए अंतिम प्राधिकारी है कि कोई बिल धन विधेयक है या नहीं है। सी, लोकसभा द्वारा पारित किसी धन विधेयक का राज्यसभा द्वारा चौदह दिनों के अंदर लौट आना और विचारार्थ भेजा जाना आवश्यक है। विचारार्थ।
नेक्स्ट, राष्ट्रपति किसी धन विधेयक को लोकसभा में पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता। इसका जवाब देने के लिए आपके पास है पांच second. Question is very important, I hope आप इसका आंसर सही दोगे। आपका समय शुरू होता है अब। तो चलिए, तो दोस्तों जो इसका आंसर है वो है ए। क्यों ए है? कि जो धन विधेयक संसद के दोनों सदनों में से किसी भी सदन में प्रस्तावित किया जा सकता है, तो ये धन विधेयक को लेके क्या है, बिल्कुल सही नहीं है। ठीक है, तो आंसर क्या होगा आपका, ए होगा, क्योंकि पूछा जा रहा है सही नहीं है। चलिए अब धन विधेयक के बारे में मैं थोड़ा सा बता देती हूँ आपको। तो अनुच्छेद 110, किसके अनुसार? अनुच्छेद 110 के अनुसार जो धन विधेयक है वो राष्ट्रपति की सहमति से, किसकी सहमति से? राष्ट्रपति की सहमति से लोकसभा में पेश किया जाता है। किसमें पेश किया जाता है? लोकसभा में। तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। लोकसभा में पेश किया जाता है और लोकसभा द्वारा पारित किए जाने पर इसे कहाँ भेजा जाता है? इसे भेजा जाता है राज्यसभा में। ठीक है, इसे भेजा जाता है राज्यसभा में। जब राज्यसभा को विधेयक भेजा जाता है तब उसके साथ लोकसभा अध्यक्ष का यह प्रमाण पत्र संलग्न होता है। ठीक है, एक सर्टिफिकेट संलग्न होता है कि वह विधेयक धन विधेयक ही है। ओके, मतलब उन्होंने बता दिया कि ये जो है वो धन विधेयक ही है। अब जो लोकसभा अध्यक्ष होते हैं वो ही ये निर्णित करने की शक्ति है उन्हें कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं है। किसको? लोकसभा अध्यक्ष को। ठीक है, किसको? लोकसभा अध्यक्ष को। चलिए लिख देती हूँ, सभा अध्यक्ष को। ठीक है, किसको? लोकसभा अध्यक्ष को। अब राज्यसभा को धन विधेयक के संबंध में बहुत कम अधिकार है। जो राज्यसभा है वो लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक में संशोधन नहीं कर सकती है। या आपने हमेशा पढ़ा होगा कि जो राज्यसभा है वो संशोधन नहीं कर सकती है, लेकिन उसके संबंध में क्या अपनी सिफारिश दे सकती है। क्या दे सकती है? सिफारिश दे सकती है, पर संशोधन नहीं कर सकती। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। अब बात ये आती है, अब उसने क्या किया, राज्यसभा ने सिफारिश कर दी, परंतु ये लोकसभा पर ही निर्भर करता है कि वो राज्यसभा की जो सिफारिश है उसे स्वीकार करे या नहीं करे। ठीक है, ये लोकसभा पर डिपेंड करेगा। अब ऐसा क्यों? तो यदि लोकसभा राज्यसभा की किसी सिफारिश को स्वीकार करती है या अस्वीकार करती है, दोनों ही स्थिति में क्या विधेयक जो है वो पारित माना जाता है। क्या माना जाता है? पारित माना जाता है। ठीक है, तो एक मान के ये चलो कि लोकसभा ही मेन है। ओके, अब एक और चीज मैं आपको बताती हूँ, जो राज्यसभा धन विधेयक है, जो राज्यसभा है वो धन विधेयक को चौदह दिन से अधिक नहीं रोक सकती है।
कितने दिन से अधिक नहीं रोक सकती है? चौदह दिन से अधिक नहीं रोक सकती है। यदि राज्यसभा धन विधेयक को चौदह दिन से अधिक रोकती है तो विधेयक उस रूप में क्या माना जाता है? उस रूप में पारित माना जाता है। ठीक है, जिसे रू, जिस रूप से लोकसभा में वो पारित किया गया था। अब बात आती है जो धन विधेयक है उस पर राष्ट्रपति, किस पर? राष्ट्रपति अपनी सहमति देने के लिए क्या है? बाध्य है तथा वो पुनर्विचार हेतु उसे नहीं लौटा सकता, क्योंकि यह विधेयक उन्हीं की सम्मति से क्या किया गया है? पेश किया गया है। क्या किया गया है? पेश किया गया है, इसलिए वो क्या आ, नहीं लौटा सकते हैं। कौन? राष्ट्रपति। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा आपकी स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से आंसर देना। इजी सा लगता है क्वेश्चन और इजी है भी, अगर आपने पढ़ा होगा थोड़ी सी भी polity तो आप आंसर दे दोगे। देखिए क्वेश्चन है, एक कॉलेज का विद्यार्थी अपने नगर की नगर परिषद में चुने जाने का इच्छुक है, उसके नामांकन की वैधता अन्य शर्तों के साथ साथ इस महत्वपूर्ण शर्त पर निर्भर होगी कि ऑप्शन, वह अपने कॉलेज के प्राचार्य से अनुमति प्राप्त कर ले, बी वह किसी राजनीतिक दल का सदस्य हो, सी उसका नाम मतदाता सूची में सम्मिलित हो, या डी वह भारतीय संविधान के प्रति निष्ठा की घोषणा दाखिल करे। आपका समय शुरू होता है, आप जवाब सोच लीजिए, इजी सा क्वेश्चन है ये। समय समाप्त। तो देखिए इजी सा क्वेश्चन था, देखकर ही आपको समझ आ गया होगा कि अगर कोई कॉलेज का विद्यार्थी है, वो अपने नगर की नगर परिषद में चुने जाने के लिए इच्छुक है और उसके नामांकन की वैधता अन्य शर्तों के साथ साथ इस महत्वपूर्ण शर्त पर निर्भर करेगी कि जो उसका नाम है वो मतदाता सूची में क्या हो, सम्मिलित हो। तो आंसर क्या होगा इसका? सी होगा। ठीक है, थोड़ा सा बता देती हूँ इसके बारे में कि भारत का संविधान किसी भी राजनीतिक सार्वजनिक पद पर चुनाव लड़ने के लिए किसी भी भारतीय नागरिक को अधिकार प्रदान करता है, लेकिन इसके लिए सर्वप्रथम उस नागरिक का नाम मतदाता सूची में शामिल होना जरूरी है। ठीक है, क्यों शामिल होना जरूरी है? जो उसका नाम है वो मतदाता सूची में सम्मिलित होना या शामिल होना जरूरी है, इसलिए जो इसका आंसर था वो क्या था? सी था। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट वीडियो में जब वो नेक्स्ट आएगा वीडियो तो उसमें हम 2001 से क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों यही था हमारा आज का वीडियो। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.